Hello everyone, welcome to my cooking blog. तो बहुत दिनों के बाद आज मैं कुकिंग ब्लॉग बना रही हूँ आप लोगों के साथ, क्योंकि मैं बाहर गई हुई थी और आने के बाद बहुत सारे काम होते हैं। तो आज मैंने न ढेर सारे Sweet corn मंगाए थे और बच्चों को काफ़ी पसंद है, इसलिए मैंने सोचा कि चलो इसके कुछ डिशेस बनाती हूँ। तो सबसे पहले तो मैंने सिंपल वाले डिश बनाई, जो कि हम लोग हमेशा बाहर जाते हैं तो मॉल में खाते ही खाते हैं और ये काफ़ी महंगे मिलते हैं, और घर में इसको बनाना इतना इजी है और काफ़ी सस्ता पड़ता है। जितने में हम मॉल में एक प्लेट लेते हैं, उतने में तो हम घर के सभी लोगों के लिए बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसके लिए क्या किया कि Sweet corn लिए थे 400 ग्राम के आसपास और उसको बॉयल कर दिया था। उसको बॉयल भी ज़्यादा देर नहीं करना है, एक मिनट के आसपास बॉयल कर लेंगे। और बॉयल होने के बाद इसको फिर हम छन्नी से छान कर थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। जब थोड़ी देर में ये ठंडा हो जाए तब इसमें हम नमक, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर और Butter, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च और नींबू का रस इसमें अच्छे से मिलाएंगे। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो उसमें हरी मिर्च या लाल मिर्च कुटी हुई इसमें ऐड कर सकते हैं। चाहो तो इसमें सब्जियां भी आप इसमें मिला सकते हो। मैंने सब्जियां इसमें नहीं ऐड करी है, मैंने नॉर्मली इसको जैसे हम लोग बाहर खाते हैं उसी तरह बनाने की कोशिश करी है। और ये काफ़ी अच्छा बनता है और काफ़ी हेल्दी भी होता है। बच्चों को खासकर बहुत पसंद आता है। बच्चों को ही क्या, बड़े बूढ़े हम लोग को सभी को पसंद आता है। तो मैंने इसको इस तरह से अच्छे से मिलाकर और सबके लिए सर्व किया और सबको बहुत पसंद आया। आप भी एक बार इसको घर पे ट्राई ज़रूर करना। I hope आपको भी ये बहुत पसंद आएगा। और खाइए, हेल्दी है, काफ़ी अच्छा भी है।
जो बच्चे सब्जियां नहीं भी खाते हैं उन बच्चों को भी ये Sweet corn की रेसिपी काफ़ी पसंद आती है। तो एक बार आप लोग ट्राई ज़रूर करना और इसका फीडबैक मेरे साथ शेयर ज़रूर करना। और इसी तरह की न्यू रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।